तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं फिर आज का वीडियो। और आज इस वीडियो में दोस्तों आगे की सारे क्वेश्चन कंटिन्यू करेंगे। इससे पहले जितने भी क्वेश्चन के आगे की सीरीज शुरू करेंगे उसमें दस टॉपिक रहेंगे, टोटल चालीस क्वेश्चन रहेंगे दोस्तों। हाँ जी, तो फोर्टी क्वेश्चन में आपके कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं जब वीडियो खत्म हो तब जरूर बताना चालीस में से कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं। साथ साथ में आप कमेंट करते रहना, हर क्वेश्चन का आंसर देते रहना। और दोस्तों कुछ भी पूछना हो, कुछ आपका अलग से क्वेश्चन हो तो वीडियो खत्म होने के बाद जो नीचे कमेंट्स रहती है उस कमेंट्स में जाइए, वहाँ पे आप कमेंट्स कीजिए, क्योंकि यहाँ पे जो लाइव में आप जो कमेंट्स करते हो वो तो उसी टाइम चली जाती है, लेकिन जो आप वीडियो के नीचे कमेंट्स रहती है वहाँ करोगे तो हमें आपको कभी भी देख सकते हो उन कमेंट्स को। तो ठीक है दोस्तों, आप भी देख सकते हो, हम भी देख सकते हैं, उनको हम जवाब भी दे देंगे। तो दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर करना, पसंद आए तो आपको लाइक करना मत भूलना, शेयर करना मत भूलना, शेयर जरूर करना। जो दोस्त नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना, घंटी वाला बटन उसको दो बार जरूर दबाना। इससे ये रहेगा कि जब भी वीडियो आएगा आधे घंटे पहले आपको नोटिस मिल जाएगा और वीडियो शुरू होने से दो मिनट पहले मिल जाएगा नोटिस। तो आप जब भी कुछ काम कर रहे होंगे आपको ध्यान रहेगा वीडियो आ रहा है तो आपको इसके लिए तैयार हो जाएगा। तो दोस्तों वीडियो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना, साथ साथ कमेंट करते रहना और जल्दी जल्दी क्वेश्चंस करेंगे दोस्तों। हम कोशिश करेंगे पंद्रह से अठारह मिनट में वीडियो कवर करें। हमेशा की तरह पहले शुरू में क्वेश्चन रहेंगे पर्यायवाची रहेंगे। क्वेश्चन में चार शब्द दे रखे हैं, इनमें तीन पर्यायवाची रहेंगे, एक शब्द पर्यायवाची नहीं है। जो पर्यायवाची नहीं है उसका आपको चयन करना है। तो वही दोस्तों दोस्तों एक नंबर क्वेश्चन, इससे पहले दो सौ क्वेश्चन कर चुके हैं आपने। अगर आपको क्वेश्चन देखने हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाइए, rajasthan highcourt ldc में जाइए और उस प्लेलिस्ट में जाइए, सारे हिंदी की वीडियो आपको मिल जाएंगे। राजस्थान हाईकोर्ट 2019 में मिल जाएंगे और rajasthan highcourt ldc में मिल जाएंगे। दोनों का सेम सिलेबस है, उपसर्ग और प्रत्यय को छोड़ के। तो आप जाइए वहाँ पे मिल जाएंगे आपको। दोस्तों एक यात्रा का पर्यायवाची नहीं है, पर्यटन, तीर्थाटन, भ्रमण, सफर। क्वेश्चन नंबर एक दो सौ एक राइट आंसर क्या रहेगा? यात्रा का पर्यायवाची नहीं है तो राइट आंसर रहेगा तीर्थाटन। दो नंबर ऑप्शन बी ऑप्शन इसका एकदम करेक्ट रहेगा, एकदम सही रहेगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, क्वेश्चन नंबर दो सौ दो। याद का पर्यायवाची नहीं है, शुद्ध, स्मरण, ख्याल और ध्यान ध्यान। तो क्वेश्चन नंबर दो सौ दो राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों? याद का पर्यायवाची नहीं है, बहुत सही, ध्यान। चार नंबर ऑप्शन क्वेश्चन नंबर दो सौ दो का एकदम सही रहेगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, क्वेश्चन नंबर दो सौ तीन। युवक का पर्यायवाची नहीं है, तरणी, तरुण, युवा और जवान। क्वेश्चन नंबर दो सौ तीन, युवक का पर्यायवाची नहीं है, तरणी, तरुण, युवा और जवान। क्वेश्चन नंबर दो सौ तीन राइट आंसर क्या रहेगा? तरणी। ए ऑप्शन इसका एक नंबर ऑप्शन एकदम करेक्ट है, एकदम सही रहेगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, क्वेश्चन नंबर दो सौ चार। रक्त का पर्यायवाची नहीं है, रुधिर, अधर, खून और लहू। रक्त का पर्यायवाची नहीं है, एकदम सही, बहुत सही, एकदम बढ़िया है, अधर। बी ऑप्शन दो नंबर ऑप्शन इसका एकदम करेक्ट रहेगा, दो एकदम सही रहेगा। चलिए दोस्तों ये आप करते हैं पर्यायवाची विलोम शब्द। विलोम शब्द दोस्तों चार शब्द दे रखे हैं, एक ही विकल्प सही है, आपको सही विकल्प का ही चयन करना है। ठीक है दोस्तों, कठिन का विलोम शब्द होगा, कठिन का विलोम शब्द क्या होगा? सरल, दुर्गम, लचीला और निकट। Question number one thirty right answer क्या रहेगा? कठिन का विलोम शब्द क्या होगा? सरल।
ए ऑप्शन इसका एक नंबर ऑप्शन एकदम करेक्ट रहेगा, एकदम सही रहेगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर एक सौ इकतीस, कठोर का विलोम शब्द क्या होगा? पिछला कठिन था, ये कठोर है। कठोर का विलोम शब्द क्या होगा? कुसुम, कली, मुकुल और कोमल। Question number one thirty one right answer क्या रहेगा दोस्तों? बहुत सही, कोमल। चार number option question number one thirty one का एकदम सही रहेगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर वन थर्टी टू, कड़ा का विलोम शब्द क्या होगा? मुलायम, छल्ला, सख्त और पाषाण। Question number one thirty two right answer क्या रहेगा? कड़ा का विलोम शब्द क्या होगा? एकदम सही, बहुत बढ़िया, मुलायम। एक नंबर ऑप्शन ए ऑप्शन इसका एकदम सही है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर वन थर्टी थ्री, कब का विलोम शब्द क्या होगा? कब का विलोम शब्द क्या होगा? किधर, कहाँ, इधर या फिर अब। Question number one thirty three right answer क्या रहेगा? बहुत सही, अब होगा। जी हाँ दोस्तों, चार number option question number one thirty three का एकदम सही रहेगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। अनेक शब्दों के स्थान पे स्थान पर आपको एक शब्द के लिए चार चार विकल्प दे रखे, कोई एक ही विकल्प सही है और आपको सही विकल्प का ही चयन करना है। ठीक है दोस्तों, तो जिसके हाथ में चक्र है या सुदर्शन है उसको क्या बोलेंगे? प्रभु, विष्णु, सरस्वती, चक्रपाणि। जिसके हाथ में चक्र है या सुदर्शन है उसको क्या बोलेंगे? प्रभु, विष्णु, सरस्वती या चक्रपाणि। तो दोस्तों इसका राइट आंसर रहेगा उसको चक्रपाणि बोला जाएगा। दोस्तों चार ऑप्शन इसका एकदम सही रहेगा। समास कर रहे हैं दोस्तों, ठीक है, समास विग्रह नहीं है, माफ़ी चाहूँगा, ये एक अनेकार्थ शब्द कर रहे हैं तो आप ये समास विग्रह करोगे तो उनमें थोड़ा सा डिफरेंट रहेगा, तो आप उसके अकॉर्डिंग क्वेश्चन का आंसर ना दें। एक प्रकार का ब्याज जिसमें मूल के ब्याज पर भी ब्याज लगता है, एक प्रकार का ब्याज जिसमें मूल के ब्याज पर भी ब्याज लगता है, क्या बोलेंगे उसको? दर ब्याज, ब्याज दर, चक्रवर्ती ब्याज, ब्याज वृद्धि। तो क्वेश्चन नंबर साठ राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों इसको? एकदम सही है, चक्रवर्ती ब्याज। तीन नंबर ऑप्शन इसका सी ऑप्शन एकदम करेक्ट है, एकदम सही है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन, जो आंखों से संबंधित हो, जो आंखों से संबंधित हो उसको क्या बोलेंगे? प्रज्ञाचक्षु, चक्षुवान, चाक्षुष या एनक चश्मा। Question number sixty one right answer क्या रहेगा? जो आंखों से संबंधित हो, एकदम सही दोस्तों, उसको चाक्षुष बोलेंगे। तीन number option question number one sixty one का एकदम सही है। कोई भी डाउट हो दोस्तों जरूर कमेंट करना, जरूर हम सारी कमेंट आपकी पढ़ते रहते हैं। जिसकी चिंता करना उचित हो, जिसकी चिंता करना उचित हो, चिंतनशील, चिंता, चिंतनीय, चिंतातुर। Question number sixty two right answer क्या रहेगा? जिसकी चिंता करना उचित हो, राइट आंसर क्या रहेगा? उसको चिंतनीय बोला जाएगा। तीन नंबर ऑप्शन इसका एकदम सही रहेगा। चलिए दोस्तों अब नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। उपसर्ग करेंगे, उपसर्ग प्रत्यय। दोस्तों आप कमेंट करते हो उपसर्ग प्रत्यय rajasthan high court चपड़ासी फोर्थ ग्रेड के लिए एग्जाम में नहीं आएंगे, high court ldc के एग्जाम में आएंगे। लेकिन दोस्तों अगर आप हाई कोर्ट चपड़ासी की तैयारी कर रहे हो तो आपको संधि बिना उपसर्ग और प्रत्यय की नहीं आएगी, इसलिए आपके लिए भी इंपॉर्टेंट है। एग्जाम में क्वेश्चन नहीं आएगा वो बात अलग है, लेकिन फिर भी इंपॉर्टेंट है, इसलिए हम आपको भी करवा रहे हैं। और जो ldc की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए तो आएंगे। और दोस्तों क्लास के लिए पूछते रहे बच्चे तो दोस्तों सुबह साढ़े आठ बजे क्लास रहती है, ठीक है, सुबह साढ़े आठ बजे क्लास रहती है, शाम को पाँच बजे क्लास रहती है, और रात को भी साढ़े आठ बजे क्लास रहती है। ठीक है दोस्तों, तो मॉर्निंग में साढ़े आठ रहती है वो राजस्थान हाई कोर्ट जीके की रहती है, शाम को पाँच बजे रहती है वो हिंदी की रहती है, और राजस्थान रात को साढ़े आठ रहती है वो हाई कोर्ट जीके की रहती है। सुबह और शाम को जो क्लास रहती है हाई कोर्ट जीके की, दोनों में अलग अलग क्वेश्चन रहते हैं। हिंदी में जैसे कल हमने आपको जो मॉडल पेपर करवाया है ऐसे आगे भी करवा देंगे, और लेकिन मोस्टली ये रहेगा शाम को पाँच बजे हिंदी की क्लास ही भी रहेगी। एक्स्ट्रा वीडियो बनाएंगे दोस्तों। आप अगर चाहते हो कि ये मॉडल पेपर के आगे भी है, सात दिन में, दस दिन में, सात दिन में कोशिश करें कि आपके लिए एक ऐसा मॉडल पेपर तैयार करके लाएं हम। तो दोस्तों कल वाला जो वीडियो है उसके ऊपर मुझे दो हज़ार व्यूज़ चाहिए, दो हज़ार व्यूज़। अब दो हज़ार व्यू कैसे आएंगे, इसका एक ही ऑप्शन है दो हज़ार व्यू लाने का, एकदम ईजी और सिंपल वे है कि अगर आपको दो हज़ार व्यूज़ कराने हैं तो उस वीडियो के लिंक को आपको हो सके उतने ज़्यादा ग्रुप में शेयर करना है। या दोस्तों पढ़ाई वाले जितने भी ग्रुप आपके जानकार दोस्त वगैरह उन सभी के ग्रुप में सेंड कीजिए, उनको भी बोले कि आगे सेंड करें इसको। जितना ज़्यादा शेयर करोगे उतने ही ज़्यादा व्यूज़ रहेंगे और दो हज़ार व्यूज़ जैसे कंप्लीट हो जाते हैं तो मैं इसका अगला पार्ट बनाऊंगा दोस्तों। अगर दो हज़ार व्यूज़ नहीं आते हैं तो मैं इसका अगला पार्ट नहीं बनाऊंगा, क्योंकि मुझे बहुत मेहनत करनी पड़ती है दोस्तों। आप लोगों के लिए तीन वीडियो बना रहे हैं हम डेली, डेली तीन वीडियो के लिए पाँच से छः घंटे लग जाते हैं। अब आप चाहते हो कि हम आपके लिए वो भी मॉडल पेपर भी बनाएं, तो दोस्तों हमारी भी कुछ आशा है इससे आपसे कि वीडियो को लाइक भी आप करो, शेयर भी करो और बस चैनल जो नए हैं दोस्तों उसको सब्सक्राइब करो। लाइक आप कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, बाकी काम मेरा वो मैं कर दूंगा। आप इतना छोटा सा काम कर दोगे तो मैं आपके लिए दो घंटे एक्स्ट्रा मेहनत जरूर करूँगा। दोस्तों अगले क्वेश्चन है उपसर्ग। चार ऑप्शन है, सही उपसर्ग का चयन करना है। अधिनायक के अंदर कौन सा उपसर्ग होगा, एकदम सही है दोस्तों आपका राइट आंसर रहेगा अधि। एक number option question number thirty five का एकदम सही रहेगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। प्रत्यक्ष के अंदर कौन सा उपसर्ग होगा, प्रत्यक्ष के अंदर कौन सा उपसर्ग होगा, ए, प्रति, अति या अधि। तो question number thirty six right answer क्या रहेगा, प्रत्यक्ष के अंदर कौन सा होगा उपसर्ग, प्रति। दो number option question number thirty six का एकदम सही रहेगा। दोस्तों मैंने बताया मैं बाहर हूँ, कुछ क्वेश्चन के आंसर सेम आ रहे हैं, तो पाँच सात दिन की बात है, उसके बाद मैं उनको सब सही कर दूंगा ताकि सबकी क्वेश्चन अलग अलग आंसर मिले आपको, ठीक है। तो उसमें कोई चिंता वाली बात नहीं, आंसर हालांकि सही रहते हैं, एक दो क्वेश्चन जो गलत हुए हैं तो मैं उनको भी बाद में सही करके आपको जरूर कराऊंगा। जैसे मैं घर आता हूँ उसके बाद आपको करवा दूंगा। अभियुक्ति का अंदर, जी दोस्तों अभियुक्ति के अंदर कौन सा उपसर्ग है, अभि, ए, अल या फिर अन। Question number thirty seven right answer क्या रहेगा, अभि। एक number option question number thirty six seven का एकदम सही रहेगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। कुकर्म के अंदर कौन सा उपसर्ग है, कु, क, कु, ए या फिर up. Question number thirty eight right answer क्या रहेगा, बहुत सही, एकदम बढ़िया दोस्तों, बी ऑप्शन इसका एकदम सही है, दो नंबर ऑप्शन इसका एकदम सही रहेगा। चलिए दोस्तों अब करते हैं प्रत्यय के क्वेश्चन। वही चार विकल्प दे रखे हैं, आपको सही विकल्प का ही चयन करना है। चतुराई के अंदर कौन सा प्रत्यय होगा, चतुराई के अंदर कौन सा प्रत्यय होगा, राई, आई या बड़ी ई या फिर कोई प्रत्यय नहीं। तो question number twenty eight right answer क्या रहेगा दोस्तों, आई। बी ऑप्शन इसका एकदम करेक्ट रहेगा, दो नंबर ऑप्शन इसका एकदम सही है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन।
पढ़ाई के अंदर कौन सा प्रत्यय होगा? पढ़ाई के अंदर कौन सा प्रत्यय होगा? आई, ई, ढाई या कोई प्रत्यय नहीं। Question number twenty nine right answer क्या रहेगा? आई। एक number option question number twenty nine का एकदम सही रहेगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। थर्टी, अंकुरित के अंदर कौन सा प्रत्यय होगा? ए, रित, इत या तय। Question number thirty right answer क्या रहेगा? अंकुरित के अंदर कौन सा प्रत्यय होगा? तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर थर्टी का राइट आंसर क्या होगा? इत प्रत्यय होगा। तीन नंबर ऑप्शन क्वेश्चन नंबर थर्टी का एकदम सही रहेगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। घबराहट के अंदर कौन सा प्रत्यय होगा? दोस्तों घबराहट के अंदर कौन सा प्रत्यय होगा? आहट, टे, हट या फिर हट। तो दोस्तों question number thirty one right answer क्या रहेगा? घबराहट में कौन सा होगा? एकदम सही है, आहट प्रत्यय होगा। ए ऑप्शन इसका एकदम करेक्ट है, एकदम सही रहेगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। संधि है, चार चार विकल्प दे रखे हैं, आपको सही विकल्प का ही चयन करना है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन इससे पहले थर्टी सिक्स कर चुके हैं, प्लेलिस्ट में जाइए, आप सारी वीडियो देख लीजिए, वहाँ पे आपको सब क्वेश्चंस मिल जाएंगे। नीरस के अंदर कौन सी संधि होगी? व्यंजन संधि, विसर्ग संधि, स्वर संधि या इसमें से कोई नहीं। Question number thirty seven right answer क्या रहेगा? नीरस के अंदर कौन सी संधि होगी? तो राइट आंसर रहेगा विसर्ग संधि। दो नंबर ऑप्शन इसका एकदम सही रहेगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, दुष्चरित्र के अंदर कौन सी संधि होगी? स्वर संधि, व्यंजन संधि, विसर्ग संधि या फिर उपयुक्त सभी। दुष्चरित्र के अंदर कौन सी संधि होगी? तो question number thirty eight right answer क्या रहेगा दोस्तों? विसर्ग संधि होगी। तीन number option question number thirty eight का एकदम सही रहेगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, निश्चय के अंदर कौन सी संधि होगी? निश्चय में कौन सी होगी? स्वर, विसर्ग, व्यंजन या इनमें से कोई नहीं। Question number thirty nine right answer क्या रहेगा दोस्तों? एकदम सही है, विसर्ग संधि होगी। दो नंबर ऑप्शन इसका एकदम सही रहेगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर चालीस, प्रातः काल में कौन सी संधि होगी? स्वर, व्यंजन, विसर्ग या उपयुक्त सभी। तो क्वेश्चन नंबर चालीस प्रातः काल में विसर्ग संधि होगी। तीन नंबर ऑप्शन इसका एकदम सही रहेगा। दोस्तों मैं यही बोल रहा था जिसमें क्वेश्चन में सेम आंसर आ रहा है संधि के अंदर, तीनों ऑप्शन में सेम ही आंसर था एक ही जैसा। तो इसके लिए मैं माफी चाह रहा हूँ दोस्तों, जो बन के आ गए नोट्स वो आ गए, इसको चेंज करने का मैं तभी कर सकता हूँ जब मैं घर आऊँगा पाँच सात दिन में, तभी मैं कर पाऊँगा। तब आगे जो क्वेश्चन करेंगे उनमें सबके आंसर अलग अलग रखेंगे अपन, ठीक है। तो इसके लिए माफ़ी चाहूँगा। हालांकि क्वेश्चन सही है लेकिन सबका आंसर सेम आ रहा है तो थोड़ा सा आपको डायरेक्ट जिसको नहीं आ रहा है, जिसको आ रहा है उसको तो कोई दिक्कत नहीं, जिसको नहीं आ रहा उसको आई के आंसर टिक करना है कि विसर्ग संधि आएगा, ठीक है। चलिए दोस्तों अब समास कर लेते हैं। चार चार विकल्प दे रखे हैं, आपको सही समास का चयन करना है। कर्ण फूल में कौन सा समास होगा? कर्ण फूल में कौन सा समास होगा दोस्तों? संबंध तत्पुरुष, अपादान तत्पुरुष, संप्रदान तत्पुरुष या फिर कर्ण तत्पुरुष। Question number twenty nine right answer क्या रहेगा दोस्तों? इसका राइट आंसर क्या रहेगा? बहुत से एकदम बढ़िया दोस्तों, एकदम सही आपका राइट आंसर रहेगा संप्रदान तत्पुरुष। तीन number option question number twenty nine एकदम सही रहेगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, कर्ण फूल के अंदर कौन सा समास होगा? संबंध तत्पुरुष, कर्म तत्पुरुष, अपादान तत्पुरुष या संप्रदान तत्पुरुष। Question number thirty right answer क्या रहेगा दोस्तों?
कनफूल में कौन सा समास होगा? राइट आंसर रहेगा दोस्तों संप्रदान तत्पुरुष। चार नंबर ऑप्शन क्वेश्चन नंबर तीस का एकदम सही रहेगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। रेल भाड़ा में कौन सा समास होगा? तत्पुरुष, अव्ययीभाव, कर्मधारय, बहुव्रीहि। Question number thirty one right answer क्या रहेगा? रेल भाड़ा में कौन सा समास होगा? तत्पुरुष। एक नंबर ऑप्शन क्वेश्चन नंबर तीस इकतीस का एकदम सही रहेगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टी टू, रोकड़ बही में कौन सा समास होगा? अपादान तत्पुरुष, संप्रदान तत्पुरुष, संबंध तत्पुरुष या कर्ण तत्पुरुष। Question number thirty two right answer क्या रहेगा? रोकड़ बही में कौन सा समास होगा? तो राइट आंसर रहेगा दोस्तों संप्रदान तत्पुरुष। दो number option question number thirty two का एकदम सही रहेगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। मुहावरे, सही मुहावरे का आपको चयन करना है, ठीक है। ओढ़ना उतारना, ओढ़ना उतारने का मुहावरे का अर्थ क्या रहेगा? सिर ढककर रहना, पगड़ी बांधना, अपमानित करना या फिर मुंह देखना। Question number twenty nine right answer क्या रहेगा? ओढ़ना उतारना, राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों? अपमानित करना। तीन number option question number twenty nine का एकदम सही रहेगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। थर्टी, औंधा गिरना, मुहावरे का अर्थ क्या रहेगा? औंधा गिरना, धोखा खाना, पराजित होना, अपमानित करना, बुद्धिहीन व्यक्ति होना। औंधा गिरना राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों? दोस्तों इसका पराजित होना नहीं होगा, ध्यान रहे, इसका होगा धोखा खाना। ए ऑप्शन इसका एकदम करेक्ट होगा, एकदम एकदम सही होगा, एकदम सही है आपका। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। औंधी खोपड़ी का, औंधी खोपड़ी का क्या होगा? उद्धड़ व्यक्ति, मूर्ख व्यक्ति, पागल व्यक्ति या जिद्दी व्यक्ति। Question number thirty one right answer क्या रहेगा? औंधी खोपड़ी का मुहावरे का अर्थ होगा क्या होगा? मूर्ख व्यक्ति। दो नंबर ऑप्शन एकदम सही रहेगा। दोस्तों वैसे हम सारे क्वेश्चन अल्फाबेट से कर रहे हैं, ए आ ई से लेके क ख ग से लेके क्षेत्र ग तक करेंगे। इजी है वो भी आएंगे, हार्ड है वो भी आएंगे, जो मीडियम है वो भी आएंगे, जो आपने पढ़ लिए वो भी आएंगे, जो नहीं पढ़े वो भी आएंगे, ठीक है। करीब चार सौ से पाँच सौ पर्यायवाची और इतने ही विलोप शब्द करेंगे। सारे क्वेश्चन अच्छे एक नंबर्स में करेंगे ताकि बहुत सारा आपका तैयारी हो जाए एकदम सही से, जो भी क्वेश्चन हो इसी में से एग्जाम में पुटअप हो। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। कंधे से कंधा छिलना, बताइए राइट आंसर। कंधे से कंधा छिलना, कंधे से कंधा मिलाकर चलना नहीं है, कंधे से कंधा छिलना, बराबर की टक्कर होना, शत्रु से गले मिलना, भारी भीड़ होना, घनिष्ठ मित्रता होना। अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, important, hundred percent important question जो, जो होते हैं इस टाइप की क्वेश्चंस होते हैं दोस्तों। बहुत ऐसे क्वेश्चन बुक्स में भी कम मिलते हैं और एग्जाम में देखने जाने की संभावना इन क्वेश्चंस की ज़्यादा बन जाती है। देखते कितने बच्चों का सही आता है। कंधे से कंधा छीलना, तो दोस्तों इसका राइट आंसर है भारी भीड़ होना। तीन नंबर ऑप्शन इसका एकदम करेक्ट होगा, सी ऑप्शन इसका एकदम सही होगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। अब करते हैं दोस्तों कहावत दे रखी है, लोकोक्ति कहावत, आप चार विकल्प एक ही अर्थ इसका सही है, सही वाले अर्थ का आपको चयन करना है। करे दाढ़ी वाला पकड़ा जाए मूंछों वाला, करे दाढ़ी वाला पकड़ा जाए मूछों वाला। राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों? निरपराध व्यक्ति का दंडित होना, गलती मुसलमान की पकड़ा जाए हिंदू, बड़े की गलती पर छोटे का दंडित होना, चालाक अपराधी पकड़ा नहीं जाता। Question number twenty three right answer क्या रहेगा? करे दाढ़ी वाला पकड़ा जाए मूछों वाला। तो question number thirty twenty three right answer क्या रहेगा दोस्तों? बड़े की गलती पर छोटे का दंडित होना। तीन नंबर ऑप्शन सी ऑप्शन इसका एकदम करेक्ट है, एकदम सही है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, काला अक्षर भैंस बराबर। राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों? काला अक्षर भैंस बराबर। बहुत पढ़ा होगा दोस्तों, पर अच्छा है, सीरीज वाइज चल रहे हैं इसलिए आप इसको लेना ही पड़ेगा हमें, इसलिए लिया है आपके लिए। निरक्षर व्यक्ति के लिए पुस्तकें व्यर्थ है। ए ऑप्शन इसका एकदम करेक्ट होगा, एक नंबर ऑप्शन इसका एकदम सही होगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, क्वेश्चन ट्वेंटी फाइव, कोई इर घाट तो कोई बीर घाट, कोई इर घाट तो कोई बीर घाट। क्या होगा? घरों में भीड़ होना, कोई एक घाट से दूसरे घाट दौड़ना, तालमेल नहीं होना, घाटों का घाटों पर वीरता दिखाना। Question number twenty five right answer क्या रहेगा? एकदम सही दोस्तों, बहुत बढ़िया, एकदम सही है, तालमेल न होना। सी ऑप्शन, तीन नंबर ऑप्शन इसका एकदम सही रहेगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, खाली बनिया क्या करे इस कोठी का धन उस कोठी में गरे धरे। खाली बनिया क्या करे इस कोठी का धन उस कोठी में धरे। ये घरे नहीं होगा दोस्तों, धरे होगा, ठीक है, लास्ट में घरे की जगह धरे होगा ये वाला, ठीक है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन का, इस क्वेश्चन का आंसर था राइट आंसर क्या रहेगा? इसका राइट आंसर होगा दोस्तों बहुत से एकदम बढ़िया, बेकार आदमी उल्टे सीधे ही काम करता रहता है। चार नंबर ऑप्शन इसका एकदम करेक्ट होगा, एकदम सही होगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। वो ये दोस्तों चार ऑप्शन दे रखे हैं, त्रुटि वाले क्वेश्चन हैं, आपको बताना है राइट आंसर क्या रहेगा। एग्जाम में इसी तरीके से भी पूछा जा सकता है और एक जैसे चार ऑप्शन भी आ सकते हैं। दोस्तों ए ऑप्शन में गलती हो तो ए टिक करना है, बी में गलती हो तो बी बताना है, सी में कुछ गलती हो तो सी बताना है, या कोई गलती नहीं हो तो डी ऑप्शन आपको टिक करना है, ठीक है दोस्तों। तो समाज में अराजकता की समस्या बढ़ रही है, कोई त्रुटि नहीं। Question number twenty seven right answer क्या रहेगा? देखते हैं कितने बच्चों का सही आ रहा है। अच्छा क्वेश्चन है, बहुत बढ़िया है। इस तरह के क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिलते हैं, कंफ्यूज कर देते हैं, आपको पता भी नहीं चलता इसमें एरर है या नहीं है, है तो क्या है। बहुत सारे बच्चों को तकलीफ कर देता है एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन। बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। समाज में अराजकता की समस्या बढ़ रही है, कोई त्रुटि नहीं। तो दोस्तों इसका राइट आंसर रहेगा बी ऑप्शन इसका गलत होगा, यानी दो नंबर इसका ऑप्शन एकदम सही होगा। यानी क्या होगा दोस्तों इसमें, समाज में अराजकता बढ़ रही है, बस ये होगा। की समस्या जो वर्ड है ये नहीं आएगा इसके अंदर, इसकी जरूरत नहीं। समाज में अराजकता बढ़ रही है, यानी दो नंबर ऑप्शन इसका बी ऑप्शन इसका एकदम करेक्ट होगा, एकदम सही होगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, रेडियो की उत्पत्ति किसने की? कोई त्रुटि नहीं। Question number twenty eight right answer क्या रहेगा दोस्तों? रेडियो की उत्पत्ति किसने की? कोई त्रुटि नहीं। ट्वेंटी एट राइट आंसर क्या रहेगा? जी हाँ दोस्तों एकदम सही आपका बी ऑप्शन इसका गलत होगा। उत्पत्ति के स्थान पर क्या आएगा? आविष्कार।
ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर 28 में उत्पत्ति के स्थान पर आविष्कार आएगा, यानी बी ऑप्शन इसका एकदम सही रहेगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 29, विद्वानों के बीच बोलने का उत्साह कौन करेगा, कोई त्रुटि नहीं। Question number 29 right answer क्या रहेगा? विद्वानों के बीच बोलने का उत्साह कौन करेगा, कोई त्रुटि नहीं। क्वेश्चन नंबर 29 क्या ऑप्शन सही होगा दोस्तों? इसका राइट आंसर क्या रहेगा? सी ऑप्शन। जी हाँ दोस्तों, तीन नंबर ऑप्शन इसका गलत है, यानी तीन नंबर ऑप्शन इसका एकदम सही रहेगा। उत्साह के स्थान पे दोस्तों साहस का प्रयोग होगा, साहस का। विद्वानों के बीच बोलने का साहस कौन करेगा? ठीक है दोस्तों, तीन नंबर ऑप्शन इसका सही रहेगा। उत्साह के स्थान पर साहस होना चाहिए, विद्वानों के बीच बोलने का साहस कौन करेगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 30, उन्नति के मार्ग में संकट भी आता है, कोई त्रुटि नहीं। Question number thirty right answer क्या रहेगा? उन्नति के मार्ग में संकट भी आता है, राइट आंसर क्या रहेगा? कोई त्रुटि नहीं। क्वेश्चन नंबर 30 बहुत सही, एकदम सही है दोस्तों, राइट आंसर क्या रहेगा? इसका राइट आंसर दोस्तों बी ऑप्शन गलत है, इसका बी ऑप्शन एकदम सही है, मतलब दो नंबर में गलती है। संकट के स्थान पर दोस्तों बाधाएं आएगा। जी हाँ दोस्तों, बाधाएं आएगा। ठीक है, संकट के स्थान पर बाधाएं आएगा, तो यानी उन्नति के मार्ग में बाधाएं भी आती है या आती हो जाएगा, ठीक है, ये एरर नहीं है। ठीक है, उन्नति के मार्ग में बाधाएं भी आती है, तो दो number option question number thirty एकदम करेक्ट रहेगा, एकदम सही रहेगा। तो जल्दी से बताइए दोस्तों 40 में से कितने क्वेश्चन सही हो रहा है आपके, जल्दी से बताइए 40 में से कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं। और दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। लाइक शेयर करना मत भूलना, सब्सक्राइब करना मत भूलना। सब्सक्राइब करोगे तो आपको वीडियो आने से पहले नोटिफिकेशन मिल जाएगा आधे घंटे पहले, और वीडियो शुरू होने से 2 मिनट पहले, तब आपको ध्यान रहेगा वीडियो आ रहा है, आप कुछ काम कर रहे हो तो उसके लिए तैयार हो जाए। और दोस्तों बताया जो कल वीडियो है उस पर 2000 व्यूज़ करा दीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए, हम जल्दी आपके लिए इसका अगला पार्ट लेके आएंगे। 2000 व्यूज़ तो चाहिए तभी मैं अगला पार्ट बना पाऊंगा दोस्तों, तब आपके लिए इतना टाइम और निकाल पाऊंगा, क्योंकि डेली 5 से 6 घंटे मैं आपके लिए पहले मेहनत कर रहा हूँ, 3 वीडियो लेके आ रहा हूँ और चौथा वीडियो बनाने के लिए एक्स्ट्रा टाइम चाहिए। तो दोस्तों मैं थोड़ा बहुत साइड में मेरा और भी काम है तो टाइम नहीं दे पाता हूँ, लेकिन जब 2000 व्यूज़ आ जाएंगे तो मैं पूरी कोशिश करूँगा अगले आप वीडियो आपके लिए 7 दिन 10 दिन के अंदर अंदर लाऊँ, 100% लेके आऊँगा। बस आप 2000 व्यूज़ कराइए उस पर। तो दोस्तों जल्दी वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलना, इस वीडियो को भी लाइक और शेयर जरूर करना, सब्सक्राइब करना, और कोई डाउट हो वीडियो के अंदर कमेंट करना, जो नीचे कमेंट रहती है वहाँ पे हम सारी कमेंट पढ़ेंगे। जो पीछे क्वेश्चन में कुछ डाउट था वो भी हम आपको कराएंगे। सुबह 8:30 क्लास रहती है, शाम को 5 बजे रहती है और शाम को 8:30 रहती है। सुबह 8:30 rajasthan high court GK, शाम को 5 बजे हिंदी और रात को 8:30 बजे rajasthan high court GK. सुबह और शाम जो हाई कोर्ट जीके की रहती है उसमें अलग अलग क्वेश्चन मिलते हैं। तो ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत और आप सभी मित्रों का बहुत बहुत धन्यवाद।